Hello everyone, welcome to my channel, आज हम बनाएंगे ये वाली मिठाई और ये मिठाई बनने वाली है, ब्रेड से, जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है, हम इस मिठाई को बनाएंगे ब्रेड से, जो खाने में बहुत ज़ादा टेस्टी होगी, और exact flavor ऐसा होगा, जैसे milk cake का होता है, और जो इसक को बनाने के लिए हमें बहुत ही कम समान की जुरत पढ़ती है, और ये बहुत जटपट से भी बनके तयार हो जाती है, तो सबसे पहले हमें ये मिठाई बनाने के लिए ब्रेड लेनी है, आप यहाँ पर कोई भी ब्रेड ले सकते हैं, यहाँ पर हमको जुरत पढ़ने वाल कर दियार कर लें तो चलिये मैंने सारी ब्रेड कर ली है अब इसको मिक्सी जार में डाल लेते हैं और ग्राइंड कर लेते हैं तो देखिए फटा फट से पाउडर बनके तयार हो जाता है और हमें बिल्कुल इसी टाइप का पाउडर चाहिए बागे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैंने एक पैन ले लिया है और उसमें मैं एड कर रही हूं चीनी वन फोर्थ क्या है एक चमत देशी घी आप आदा चमच भी ले सकते हैं पर एक चमत से यह जो हमारे ब्रेड क्रम्स जो हमने इसमें बिल्कुल अभी एड किये हैं वह अच्छे से क्या आना कि रोस्ट हो जाएंगे और थोड़े दरदरे से हो जाएंगे फुल भी जाएंगे इससे क्या होगा हमारी मिठाई में एक बहुत अच्छा टैक्स्टर आएगा दरदरा पन भी आएगा क्योंकि हम इसको बना रहे हैं ऐसा जो बिल्कुल मिल्क केक की तरह बनके तयार होगा तो उस चीज के लिए हमें इसको रोस्ट करना जरूरी है जब हलका सा कलर चेंज हो जाए या पिर हलका सा कुरकुरा सा हो जाए आप हातों से दबाकी इसको देख सकते हैं तो हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको साइड में रखे रहने देंगे तो चलिए हम इतना चीनी देख लेते हैं तो चीनी अभी हमारी नहीं हुई है कैरेमलाइज इतना हम ड्राइफ पाउडर बना लूँगी जैसे कि मिल्क केक पर डला हुआता है ना सेम वैसे ही तो इतना यह जो छोटे-छोटे पिस्ता है यह मिक्सी के जार में तो क्रश नहीं होने वाले हैं तो मैं इसको नाइफ की हैल्प से इस तरह से इसको क्रश कर रही हूं पूरे 30 सेगेंड में य तो देखिए इतने में चीनी का कलर बिल्कुल अच्छ से चेंज हो गया है जादा कूक नहीं करेंगे क्योंकि फिर यह जल जाएगी तो मिल्केक में एक फ्लेवर जो आता है ना वह बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा कैरमलाइज का तो अब हम इसमें एड़ करतेंगे एक कब दूद एक कब से जादा दूद हमें बिल्कुल भी नहीं लेना है इस बात का आप ध्यान रखें और इस दूद को अब हम इसमें मिक्स करेंगे चीनी इस तरह से खटी हो जाएगी जैसा कि आप देख रहे हैं पर इसमें घवराने की बिल्कुल भी जुरत नहीं है जैसे आप दूद को उबाल देना है स्टार्ट करेंगे जैसे दूद में चीनी घुल जाती है ये सेम ऐसे ही घुलना है स्टार्ट हो जाएगी तो मेरी चीनी तो बिल्कुल अच्छे से घुल चुकी है तो अब मैं इसमें एड कर रही हूँ ये ब्रेड का पाउडर जिसको हमने बिल्कुल अभी अभी रोस्ट करा था और हम इसको मिक्स करना है स्टार्ट करेंगे और हमको इसे लगातार ही चलाते रहना है कि नीचे से ना लगे और बिल्कुल अच्छे से दूद जो है इस पाउडर में मिक्स हो जाए जैसे कि हम मावे को लास्ट में जब मावा मारा ग पाउडर नहीं है तो आप 4-5 चमच मलाई का भी इस्तमाल कर सकते हैं उससे भी इसमें बहुत अच्छा टेक्स्टर आ जाता है तो देखे बिल्गुल अच्छे से मिक्स करने के बाद ये इस कंसिस्टेंसी का हो गया है अब ये काफी गरम है तो थोड़ा सा लिक्विड टाइ तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि मलब ये बहुत जादा टाइट है तो अब हम यहां पर फ्लेम को बंद कर देंगे और थोड़ से ठंडा होने देंगे तो मैंने यहां पर यह कुछ कंटेनर लिये हैं जिसमें हम इस मिठाई को अच्छे से जमा सकते हैं आपके पास कोई भी कं पर मेरे पास एक वाली ट्रे और थी जिसकी डेप्थ बिल्कुल ठीक थी एकॉर्डिंग टू यह मिल्केक की मिठाई बनाने के लिए तो मैं इसमें इस मिठाई को लगाऊंगी तो सबसे पहले मैंने यहां पर ओडी इको बेक का बेकिंग पेपर लिया है जिससे कि यह मिठ इठाई तली पर ना चिपके और बिल्कुल असानी से बाहर आ जाए इसकी जगह आप बटर पेपर भी ले सकते हैं बटर पेपर नहीं है तो आपकी यह एफोर शीट जो होती है प्रेंट करने वाली जिस पे कोई भी इंक या फिर छपा हुआ ना हो उस पे आप थोड़ा सा ओइल लगा के या देशीगी लगा के भी इसके एंट पर लगा सकते हैं तो मैंने अब यहाँ पर यह मिक्स्टर जो है वो इस ट्रे पर एड़ कर दिया है और इस पैचूला की हैल्प से मैं इसको धीरे-धीरे से दबा रही हूँ और बिल्कुल प्लेन कर रही हूँ सारा मि मेरी इस मिठ्थाई में बिल्कुल ही पर्फैक्टली सेट हो गया है और सारा मिक्स्टर इसमें पहले है मैं इसको रख दूँंगी एक गंटे कर इसे वाल है। आप चाहे हैं तो तो नहीं प्र मभी रख सकते हैं तो मैंने तो आदे गंटे के लिए इसको फ्रिज में रख तो अब देखिए यह मिठाई कितनी असानी से बाहर आ गई है बेकिंग पेपर लगाने की वज़े से और अब मैं इनको मिल्क केक की शेप में कट कर रही हूं तो देखिए मिठाई कितनी बढ़िया बनके तयार हुई है और इस मिठाई को अब हम गानिश कर देंगे क्रश करे है तो देखिए यह हमारी मिठाई बिल्कुल जटपट बनके तयार हो गई है जो बहुती ज़्यादा सुंदर लग रही है और खाने में भी बहुती ज़्यादा टेस्टी थी इस मिठाई को बनाना वैसे तो बहुत ज़्यादा असान है पर एक बात जरूर ध्यान में रखन करती है तो अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें साथ ही में मेरे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले थैंक्स फर वाचिंग